So hey guys, welcome back to Power Drag. आप लोग जानते हैं hyundai creta जब से इसकी थर्ड जनरेशन निकाली है इंडियन मार्केट को हिला रखा है और लोग भी काफ़ी पसंद कर रहे हैं, धड़ाधड़ इसे खरीदे जा रहे हैं। वहीं पे दूसरी तरफ देखें तो आए दिन पर दिन hyundai भी इसके अंदर प्राइस बढ़ाई जा रही है, स्पेशली बेस वेरिएंट के अंदर चीज़ें हट रहे हैं, प्राइस बढ़ रहे हैं। खैर आज की वीडियो का टॉपिक वो नहीं है, बट आप लोगों को जान के एक शौक सा लग जाएगा कि यार अभी तो क्रेटा आई थी और इतनी जल्दी इसके अंदर फेसलिफ्ट। खैर देखो, फेसलिफ्ट निकालने के पीछे दो बड़े रीज़न है। एक तो जब किया ने अपनी सेल्टॉस के अंदर अपडेट दे दिया तो hyundai कैसे पीछे रह सकता है, और दूसरा जिन चीज़ों का ड्रॉबैक था, जिन चीज़ों को लेकर कस्टमर्स के नेगेटिव मतलब कह सकते हैं रिव्यूज़ आए थे, उसी चीज़ के ऊपर hyundai ने काम करके उनको पॉजिटिव्स में बदलने की कोशिश करी है। वही सबसे बड़ा रीज़न है इस गाड़ी के फेसलिफ्ट निकालने का। आप में से हर कोई जानता होगा और मैं भी जानता हूँ इस बात को कि क्रेटा के अंदर इन टर्म्स ऑफ फीचर किसी भी चीज़ की कमी नहीं है। लुक्स भी काफ़ी ज़्यादा शानदार है, बट थोड़ा फ्यूचरिस्टिक डिज़ाइन होने की वजह से काफ़ी लोग इसको पसंद कर रहे हैं और काफ़ी लोग इसको नापसंद भी कर रहे हैं। बट अभी हाल ही में मिले इसके न्यू स्पाई शॉट से पता चल रहा है कि hyundai creta का facelift आने वाला है और जो इसकी कमियां है उसके ऊपर hyundai ने काम करके टेस्टिंग के लिए गाड़ी को निकाला भी हुआ है। सबसे बड़ी इसके अंदर जो कमी है वो इसकी लाइट्स हैं। लाइट्स देखने में काफ़ी ज़्यादा शानदार है, बट अगर उनके मैं थ्रो की बात करूं या फिर उनकी मैं पावर की बात करूं या रोड विजिबिलिटी दिखाने की बात करूं तो वो इतनी ज़्यादा शानदार नहीं है। तो अब इसके अंदर जो लाइट्स हैं वो यहाँ पे टोटली कंपनी चेंज करके एकदम आप लोगों ने hyundai की पैलिसेड के अंदर देखा होगा वर्टिकल शेप में जो इसमें लाइट्स आती हैं वही वाली inspired same to same light इसके अंदर भी ऑफर करती हैं। वही सेम लाइट इसके फ्रंट में अब आपको देखने के लिए मिलेंगी, वो भी वर्टिकल काफ़ी बड़ी, और जो लाइट की पावर है वो भी इंक्रीज़ करी जाएगी जिससे कि आपको रोड विजिबिलिटी अच्छी मिलेगी। तो पहली जो कमी थी उसको hyundai ने सुधार दिया, जिसके लिए hyundai के लिए एक ग्रेट सक्सेस वाली बात रहेगी अगर लाइट ने बहुत अच्छा परफॉर्म करा तो। दूसरी चीज़ इसकी जो ग्रिल है वो मुझे लगता है कि hyundai creta की ग्रिल किया सेल्टॉस के सामने बहुत ही ज़्यादा शानदार I think मेरे हिसाब से नहीं है। देखा जाए तो किया सेल्टॉस जो फ्रंट की लुक है उसकी भाई अलग ही लेवल की है, मतलब पूरी ग्लॉसी में आती है, उसमें क्रोम ट्रीटमेंट भी है और टॉप एंड वेरिएंट में देखें तो भाई एक पतली सी L E D D R L भी है, जिसको अगर हम कहीं ना कहीं कंपैरिजन में देखें तो मेरे पर्सनल ओपिनियंस के हिसाब से क्रेटा से बेटर लगती है और देखने में भी है और हैवी प्राइस में काफ़ी ज़्यादा महंगी। तो यहीं पे क्रेटा में सोचा गया कि मतलब कि क्यों ना इसकी जो ग्रिल है उसको थोड़ी और अच्छी बनाई जाए। तो hyundai ने जो इसकी ग्रिल है आप लोगों ने इंटरनेशनल मार्केट में आने वाली ट्यूशन देखी होगी, उससे इंस्पायर्ड ग्रिल देखने के लिए मिलेगी। अब मैं तो एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि इसके अंदर अगर ये प्रॉपर ब्लैक ग्लॉसी में दे दे तो वो काफ़ी ज़्यादा शानदार लग सकती है, बट इसके अंदर आपको क्रोम के साथ देखने के लिए मिलेगी, जो कि आप लोगों ने ट्यूशन के अंदर देखी होगी और मैं फोटो भी लगा देता हूँ, आप लोग देख लो। अब ऐसी ग्रिल इसके अंदर फ्रंट में आएगी। अब आप लोग खुद बताओ कि क्या आपको ये अच्छी लग रही है, फिर जो करंट करंट जनरेशन में आ रही है, फिर जो गाड़ी अभी सेल करी जा रही है उसके अंदर आ रही है वो बेटर रहेगी। तो ये तो कुछ इसके फ्रंट को लेकर अपडेट्स रहे। अब काफ़ी लोग सोच रहे होंगे क्या इंटीरियर में या फिर एक्सटीरियर में और भी कोई बड़ा अपडेट आएगा। तो जहाँ तक एक्सपेक्ट करा जा रहा है कि इसके इंटीरियर में आपको एक टोटली ब्लैक कलर का ऑप्शन भी मिलेगा, जिसमें कि पूरा ब्लैकड आउट इंटीरियर रहेगा, डुअल टोन में नहीं आएगा। जिसमें कि आप लोगों ने देखा एक तो डुअल टोन में थोड़ा गंदा हो जाता है कि मतलब जो ग्रे मतलब बेज कलर है वो स्पेशली बहुत जल्दी गंदा होता है, और दूसरा जो इसका डैशबोर्ड है उसके ऊपर रिफ्लेक्शन आता है, गाड़ी को धूप में चलाते टाइम काफ़ी लोग अगर यूज़ करते हो तो ये प्रॉब्लम आप लोगों ने फेस करी होगी। तो चलो ये तो दो बात रही इस गाड़ी की, मतलब जो अपडेट्स आने वाली हैं वो।
अब इसका अपडेट आएगा कब तक और किस प्राइस पॉइंट पे लॉन्च करा जाने वाला है। अब देखो अपडेट आएगा इसका 2022 तक। जैसे कि आप लोग जानते हैं जब इन्होंने क्रेटा को लॉन्च करा था hyundai ने आई एक्स ट्वेंटी फाइव के नाम से एक गाड़ी चाइनीज़ मार्केट के अंदर आती थी सबसे पहले। तो पहले चाइना में लॉन्च करते हैं फिर उसके बाद इंडिया में आते हैं। तो सेम प्रोसीजर इसके साथ भी रहेगा, ये गाड़ी पहले आएगी चाइना के अंदर, तो मतलब 2022 के मिड तक ये गाड़ी इंडियन मार्केट के अंदर आ सकती है। और जो प्राइस रहेगा कम से कम भी नहीं तो क्रेटा के ऊपर आराम से मुझे जहाँ तक उम्मीद है hyundai तीस चालीस हज़ार रुपये बढ़ा देगा और ज़्यादा भी बढ़ा सकते हैं। कह देंगे कि भाई ग्रिल थोड़ी सी चेंज कर दी और लाइट वगैरह चेंज हो गई है तो उसके हिसाब से प्राइस बढ़ रहा है। और हो सकता है कि ये दो चीज़ें चेंज करने से थोड़ा बहुत बम्पर के अंदर भी चेंज आए, क्योंकि जब लाइट्स का डिज़ाइन है पूरा, लाइट्स की जो असेंबली है दूसरी जगह लगाई जाएगी तो हो सकता है कि बम्पर में भी चेंजेस आएंगे, तो जिससे प्राइजेस बढ़ सकते हैं। दूसरा आज की डेट में मुझे क्रेटा के ऊपर सबसे बड़ी चीज़ मतलब जो बुरी सी लग रही है कि यार मतलब गाड़ी अच्छी बिक रही है तो बेस वेरिएंट का क्या इन्होंने यार सत्यानाश कर दिया यार। जहाँ पे कहा जाता था कि hyundai creta का बेस वेरिएंट बहुत ही ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है, जिसमें कि मतलब आपकी जो प्राइस चलो ठीक है नौ पॉइंट नाइनटीन मतलब nine point ninety nine lakh rupees एक शोरूम था, जो कि आपको टी सी एस वगैरह भी नहीं देना पड़ता था, अब उससे भी ऊपर कर दिया है। एंड दूसरा इसके अंदर जो ओ आर वी एम्स आते थे वो इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टमेंट के साथ आते थे, अब भाई वो डंडी वाले दे दिए, चल वो भी बंदा एक बार के लिए देख ले बंदा। बट यहाँ पर यार इन्होंने एक चीज़ ख़राब कर दी कि जो इसका इंडिकेटर है वो ओ आर वी एम से हटा के फेंडर पर लगा दिया है, जो मुझे पर्सनली बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट लगी है। तो गाइज़ मुझे लगता है कि अगर क्रेटा के अंदर ये एक दो बड़े अपडेट्स आ जाएंगे तो गाड़ी बहुत ही ज़्यादा और भी मतलब अच्छी लगेगी। और अगर आप लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इसके अंदर features को लेकर कोई अपडेट आएगा तो फीचर जितने हैं वो सारे एज it is देखने के लिए मिलेंगे। बट एक बहुत अच्छी चीज़ इसमें ये आने वाली है, जो लोग पेट्रोल में गाड़ी को ऑन करते होंगे उन्हें पता होगा कि सिटीज़ के अंदर माइलेज कभी कभार जैसे जाम में खड़े हो या फिर कई सिचुएशन बन जाती हैं तो उन कंडीशन में माइलेज काफ़ी ज़्यादा कम आ जाती है, दस की भी हो जाती है, कभी कभी नाइन के आसपास भी काफ़ी गाड़ियाँ देती होंगी, मैं सबके नहीं बोलता। बट मुझे लगता है कि अगर आप सिटी में क्रेटा को चलाएंगे, पेट्रोल वाली को, नॉर्मली नेचुरली एस्पिरेटेड को, शायद ज़्यादा से ज़्यादा हद मार के बारह या चौदह के बीच में माइलेज आपको मिलेगी मेरे हिसाब से। तो अब इसके अंदर आपको माइल्ड हाइब्रिड टेक्नोलॉजी भी मिलेगी, जिससे कि आपकी जो फ्यूल इफिशियंसी है वो थोड़ी सी इंक्रीज़ हो जाएगी। जैसे कि आप लोगों ने मारुति सुजुकी में देखा होगा कि हाइब्रिड मोटर दे देते, तो सेम वही कंसेप्ट आपको hyundai creta के अंदर भी मिल जाएगा। तो अगर आप लोग पेट्रोल वाली ले तो आप माइल्ड हाइब्रिड वेरिएंट उठा सकते हैं, जिसमें कि आपकी फ्यूल इफिशियंसी ज़्यादा आएगी। तो आपको भी लगेगा कि हाँ भाई ठीक है यार, अगर अच्छा मेरे को इफिशियंसी मिल रही है, अगर जहाँ पे आपको आज की डेट में बारह मिल रही है और वहीं पे अगर गाड़ी आपको चौदह निकाल के दे तो कितनी ज़्यादा बढ़िया है, है कि नहीं। तो वो चीज़ अब आप लोग अपने हिसाब से देख लो कि आपको माइल्ड हाइब्रिड लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। तो अब इसमें माइल्ड हाइब्रिड का ऑप्शन भी मिलेगा। अब काफ़ी लोगों के दिमाग में होगा कि क्या कोई नया इंजन आएगा या ट्रांसमिशन में कोई चेंजेस आएंगे, तो वहाँ पर एज it is कोई बड़ा अपडेट नहीं है, वहाँ पर सारी चीज़ें सेम देखने के लिए मिलेंगी। एक बार ही बता देता हूँ कि क्रेटा के अंदर कौन कौन से इंजन आते हैं, क्या पावर प्रोड्यूस करते हैं और क्या क्या ट्रांसमिशन देखने के लिए मिलती हैं। मैं कहता हूँ किया सेल्टोस और hyundai creta ऐसी गाड़ियाँ जो अपने सेगमेंट में सबसे ज़्यादा इंजन्स और ट्रांसमिशंस ऑफर करती हैं। सबसे पहले अगर आप पेट्रोल में देखेंगे तो 1.5 litre four cylinder naturally aspirated petrol engine आता है, जिससे आपको 115 bhp की पावर मिल जाती है एंड 144 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क मिल जाता है, जो काफ़ी ज़्यादा सही है। अब अगर आपको लगता है कि नहीं यार ये पावर कम है, मुझे और ज़्यादा चाहिए, तो आप इसके अलावा जा सकते हैं 1.4 लीटर का टर्बो GDI engine के साथ, जिसके अंदर आप लोगों को काफ़ी शानदार पावर मिल जाती है 140 bhp के आसपास के और 242 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाता है, तो आप वो भी देख सकते हैं।
वहीं पे अगर आप सोचते हैं कि नहीं यार पेट्रोल लेनी ही नहीं है, डीजल के साथ जाना है, तो आप डीजल में अगेन 1.5 लीटर का इंजन उठा सकते हैं, जिसमें आप लोगों को काफ़ी बढ़िया पावर मिलती है। 115 bhp का और 250 न्यूटन मीटर का आपको उसमें पीक टॉर्क भी मिल जाता है, जो काफ़ी ज़्यादा शानदार है। तो यहाँ पे आप लोग ट्रांसमिशन भी अपने हिसाब से देख सकते हैं, क्योंकि आपको ट्रांसमिशन के भी कम से कम चार ऑप्शन दे रखे हैं hyundai ने। मैनुअल चाहिए सिक्स स्पीड की मैनुअल ले लो, ऑटोमेटिक चाहिए सिक्स स्पीड की टॉर्क कन्वर्टर ले लो, नहीं यार ना ऑटोमेटिक चाहिए ना मैनुअल चाहिए, ऐसी चाहिए कि मतलब गियर भी डाल सके और गाड़ी भी चल सके, तो आईवीटी ले सकते हैं, जिसमें क्लच नहीं होगा मगर आपका गियर होगा और एक्सेलरेशन होगा और ब्रेकिंग होगी। आप सोचते हैं कि नहीं यार पैडल शिफ्टर का मज़ा चाहिए, तो आप इसमें सेवन स्पीड का डीसीटी उठा लो, डीसीटी के साथ आपको पैडल शिफ्टर्स भी आ जाते हैं। तो मतलब हर चॉइस का मतलब यहाँ पे कस्टमर की ध्यान रखा हुआ है। तो मुझे लगता है कि भाई ये भी एक क्रेटा को बिग थम्स अप चला जाता है, जिस वजह से आज की डेट में इतनी मशहूर गाड़ी है, इतनी ज़्यादा ज़बरदस्त तरीके से ताबड़तोड़ गाड़ी बिक रही है। तो अब आप लोग बताओ कि क्या इन सारी चीज़ों को आप भी गाड़ी लेने से पहले मतलब सोचते हैं कि हाँ भाई गाड़ी में ये सारी चीज़ें होनी चाहिए, मुझे ये सब चाहिए, लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए, तो आप भी अपने हिसाब से गाड़ी को कंसिडर कर सकते हैं जौन से आपको बेटर लगे। और मेरे को तो ये भी कहना है कि थोड़ा सा यार ये जो मतलब म्यूजिक सिस्टम के नीचे का एरिया अगर इसको थोड़ा सा अच्छा बना दे, मतलब थोड़ा प्रीमियम कम लगता है, थोड़ा सा क्वालिटी इंक्रीज़ कर दें या फिर पियानो फिनिश दे दें, ब्लैक ट्रीटमेंट दे दें थोड़ा अच्छा था, तो वो शायद और भी ज़्यादा बढ़िया लगेगा। बाकी इसके वेरिएंट्स वगैरह आपको एज इट इज़ सेम देखने के लिए मिलेंगे जो आते हैं। अब बाकी आपकी पैनोरामिक सनरूफ हो गई, जो नॉर्मल FEATURES आते हैं सारे आपको सेम देखने के लिए मिलेंगे, चाहे वो ब्लू लिंक से कनेक्टेड हो या फिर इसकी लाइट्स वगैरह हो या फिर कोई भी चीज़ हो। तो बाकी फिर यही एक बड़ा अपडेट था hyundai creta को लेकर जो 2022 में आपको गाड़ी देखने के लिए मिल जाएगी। आई होप सो आज के वीडियो में आप लोगों को मजा आया होगा। मैंने अपने एंड से आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दी होगी, अगर फिर भी कुछ रह गया होगा तो आप लोग कमेंट करके बता देना, मैं रिप्लाई कर दूंगा जो भी कुछ आपकी क्वेश्चन क्वेरी हो कि मतलब क्रेटा को रिगार्डिंग या फिर सेल्टॉस के रिगार्डिंग। सेल्टॉस में तो अपडेट आपको पता ही है कि आई गया, लोगो वगैरह जो चेंजेस हुए हैं वो सारी चीज़ें। तो करते हैं फिर इस वीडियो क्लोज, जब तक के लिए bye bye, take care, signing off Preet.